ICSE के जितने टॉपर अभी तक हुए हैं पिछले 10 सालों में, उन सभी लोगों ने कहा है कि स्टूडेंट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी जब उनके बोर्ड एग्जामिनेशन के 30 डेज बचे हो, 15 डेज बचे हो या करीब 45 से 60 डेज बचे हो, सेल्फ स्टडी करना है। अब ये सेल्फ स्टडी की प्लानिंग कैसे होनी है, तो इसमें जितने भी टॉपर हैं सभी ने कहा, पिछले साल के टॉपर को उठा लीजिए या फिर आपके जो भी लीजेंड रहे हैं ICSE एंड ISC के एग्जामिनर, वो कहते हैं कि आपको स्कूलों में जो पढ़ा दिया गया वो अब बहुत है। अच्छी बात तो यह होगी कि आप अपना द डायनामिक टाइम टेबल को बना लीजिए। डायनामिक टाइम टेबल का मतलब हो गया कि प्रत्येक स्टूडेंट के लिए उसके हिसाब से टाइम टेबल होने चाहिए। जहां पर स्टूडेंट एक 4 घंटे पढ़ के पूरे सिलेबस को रौंद डालेगा, वहीं पर दूसरा स्टूडेंट को 8 से 10 घंटे पढ़ने के बाद भी सिलेबस कंप्लीट नहीं होता है। उस कंडीशन में स्टूडेंट को स्ट्रेस लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। पहली और सबसे बड़ी बात कि ICSE बोर्ड और ISC के टॉपर कहते हैं कि स्टूडेंट को किसी तरह के स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। स्टूडेंट को मुस्कुराते रहने और अपने सिलेबस को कवर अप करने हैं। सिलेबस को कवर अप करने के लिए एक शेड्यूल होना जरूरी है। और जब आप इसकी प्लानिंग कर लेते हैं, खास करके ISC 2024 के स्टूडेंट के लिए, यह प्रैक्टिस आपके सभी सब्जेक्ट के होने चाहिए। यहाँ पर बोला जाता है कि no skipping tool is allowed. आप किसी भी चैप्टर को या किसी भी सब्जेक्ट को नल एंड वॉइड नहीं कर सकते, रिजेक्ट नहीं कर सकते, सभी सब्जेक्ट को पढ़ने होंगे। और आप तो आपको सभी सब्जेक्ट के सेलेक्टेड चैप्टर ही पढ़ने हैं। तो उस कंडीशन में जो भी सेलेक्टेड चैप्टर के सेलेक्टेड पार्ट है उसी को अच्छी तरह से पढ़ें और पढ़ते समय यह याद रखें कि क्या ये पार्ट आ रहे हैं एग्जामिनेशन में कि नहीं। किसी भी सब्जेक्ट को एक्सक्लूड करना इस समय बहुत ही रिस्क का काम होता है और स्टूडेंट उसको न करेंगे। और रेगुलर रिवीजन करें। रेगुलर रिवीजन के लिए आप किसी भी एक बुक का चुनाव कर सकते हैं। मेरे पास यह बुक है, मैं यही एक बुक इस बार परचेज कर पाया, जो मेरी आर्थिक स्थिति अलाउ की कि ICSE का 61 सैंपल पेपर है। मैं कहता हूं कि इससे प्रैक्टिस कीजिए। इससे पहले मैं बताता था कि आप मंथली टेक्स्ट बुक है, मंथली टेक्स्ट बुक से प्रैक्टिस करते हो, पूरे ओवरऑल सिलेबस को कर लेते हो, तो आप अब सैंपल पेपर से इसका रिवीजन कर सकते हो, मॉक टेस्ट कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो कि एक चैप्टर में या एक सब्जेक्ट में ओवरऑल जो CISCE का लेटेस्ट सिलेबस है उसके हिसाब से आप कितनी पानी में हो, कितने अंदर तक हो और कहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा मेहनत की जरूरत है।
अब दूसरी बात आ जाती है कि आप अपने टाइम टेबल को कैसे बनाएंगे। तो स्कूल का टाइम अब एक्सक्लूड करने की जरूरत है। अब बहुत सारे स्टूडेंट स्कूल जाते भी नहीं हैं और जो जाते हैं सो तो इस समय आपका morning wake up time six to seven होना ही चाहिए। कुछ स्टूडेंट फाइव ए एम जग जाते हैं, दैट इज गुड। आप एक्सरसाइज करो, वॉशरूम जाओ, फ्रेश हो और मेडिटेशन योगा करो, व्हाट एवर, लेकिन सुबह के समय एक से दो घंटे आपको पढ़ने हैं। सब्जेक्ट का सिलेक्शन वही प्रोसेस होगा कि एक डिफिकल्ट सब्जेक्ट, दूसरा इजी सब्जेक्ट है। फिर आपके मॉर्निंग स्पेल होंगे। यदि आप स्कूल जा रहे हो तो मॉर्निंग स्पेल और आफ्टरनून स्पेल होने ही नहीं है, लेकिन morning spell seven to ten A M का होगा, जब आप मैथ के साथ साथ साइंस बना लो, दोनों में रिदम होने चाहिए। वही आफ्टरनून स्पेल हो जाएंगे, जबकि इलेवन या ट्वेल्व पी एम से लेकर आप अपने स्ट्रेच को शुरू करते हो तो फोर पी एम या थ्री पी एम तक, उस समय आपके इंग्लिश हो सकते हैं। और उसके बाद एक सब्जेक्ट ले लो, जैसे हिस्ट्री, सिविक्स है, ज्योग्राफी है, फिजिक्स है, उस किसी भी एक सब्जेक्ट को यहाँ पर न्यूमेरिकल को करने हैं। इवनिंग के समय में एक घंटे अब आपको सोशल मीडिया पर देनी है या टहलने, ये आप पर निर्भर करता है। तो कोचिंग है, ट्यूशन है तो अलग बात है। यदि इन सब के बीच में समय मिलता है तो इवनिंग के टाइम को फोर से सेवन के बीच में जो भी आपका टाइम बचता हो वहां पर रिवीजन का वर्क करो कि पूरे दिन में हमने क्या किया, नहीं किया, तो उसको अगले दिन करने हैं। और उसके बाद के जो आप सेवन पी एम से टेन पी एम तक बैठते हो या सेवन पी एम से नाइन पी एम तक बैठते हो, उस बीच में आपके न्यूमेरिकल्स हो सकते हैं, फिर मेमोराइजिंग का कुछ वर्क हो सकता है, रिवाइजिंग का कुछ वर्क हो सकता है। और इन सब से बढ़कर आपको करने हैं कि जो अपडेटेड सिलेबस है उसके हिसाब से एक मॉक टेस्ट किसी भी एक स्पेशल सैंपल पेपर से लेकर कर लो। एक मॉक टेस्ट करने के बाद अपने आप को रीअसेस करो कि आखिर करना क्या था, पहुंचे कहाँ, और ये बात पता लग जाएगी तो फिर पढ़ने में जो नया जोश और जज्बा आएगा वो आपको सबसे आगे ले जाएगा। तो इन बातों को याद रखना और वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब।